हलो दोस्तों, मैसेल बानुपरताप सिंग, आज का टॉपिक है सेल कब और क्यों होती है, आज बहुत सारे लोगों को देखा जाता है, देखा गया है कि सेल्स की बिजनस में हैं और वो सेल्स के लिए ही परिशान रहते हैं, रीजन क्या है, क्या कारण है कि कुछ लोग बहुत अच्छा कर लेते हैं, कुछ लोग बिल्कुल नहीं कर पाते हैं, या बहुत कम कर पाते हैं, आएए देखते हैं उसके कुछ कारण और निवारण के बारे में, सेल के बारे में, जितने भी एक्सपर्ट हैं, वर्ड के टॉप्मोस्ट एक्सपर्ट्स, ये कहते हैं सेल तभी होती ही जब आप consistent होते हैं. Consistency Consistency and perfection Consistency जितना होंगे उतना perfection की ओर धीरे-धीरे-धीरे करके बढ़ते चले जाएंगे. Consistency आप जैसे ही picture में देख पा रहे हैं. Consistency आपके दिमाग पर बहुत बड़ा असर करती है. बहुत बड़ा काम करती है. लगातार, लगातार, किसी भी काम को लगातार करते-करते-करते-करते एक समय ऐसा आजाता सपने में भी, नीद में भी आप वही काम करने लगते हैं. नीचे एक picture देख रहे हैं. आप सोच सकते हैं कि एक ही जगा पर सारे तीर मारने के लिए कितनी प्रैक्टिस करने पड़ी होगी, कितना perfection और कितनी consistency की जरुत पड़ी होगी, तुसी तरह sales में भी है, consistency continuous, continuous कोई भी काम, अगर आप सोचते हैं कि आपको 6 गंटे लगाने हैं, 4 गंटे लगाने हैं, 5 गंटे लगाने हैं, 2 गंटे लगाने हैं, जो भी time आप decide करते हैं, उसमें consistent रहे, consistent रहेंगे धीरे-धीरे करके, आपकी skill डवलप होती चली जाएगी, जैसे-जैसे skill डवलप होती चली जाएगा, आपको confidence बढ़ता चला जाएगा, दूसरा point है persistency, persistency कितना pursue करते हैं, यह data है, analytics है, जिससे आप समझ पाएगे कि ऐसे, क्या चीज़ है यह, 48% sales never follow up with the prospect, 25% लोग second time contact नहीं करते, 12% लोग के वल तीन बार contact करते हैं और छोड़ देते हैं, 10% sales people make more than three contacts, यह एने analytics है कि 2% sale ही पहली बार के contact में होती है, 3% sale are made on the second contact, 5% sales are made on the third contact, तीसरी बार contact करते रहेंगे, करते रहेंगे, तो तीसरी बार में 5% sale convert होती है, 10% चौथी पाँचवी में convert होती है, 80% sale are made on the 5th to 12th contact, यहनी 10 से बारा बार, 5 से 10 बार, 12 बार, 15 बार, 20 बार, अगर आप contact करेंगे, तब जाके वो आपकी sales convert होंगी, इस data से आप समझ सकते हैं, एक slide आप देख आ रहे हैं, consistency, persistency, consistent and persistent, consistency, persistency, आप बीच में एक column देख रहे हैं, consistency और persistency के बीच में ही success है, यह दो चीज़ें अगर आप follow करते हैं, तो आपको success से आप से दूर नहीं रहेगी, success होने से कोई रोक नहीं सकता, faith, तीसरा point है conviction, faith, हम भगवान के सामने हाथ जोडते हैं, तो हमें विश्वास होता है, कि ईश्वर हमारे problem का solution देगा, कुछ तो solution मिलेगा, हमें शानती मिलेगी, कुछ तो मिलेगा, conviction वहाँ पर होता है हमारा, belief is not a matter of choice, but of conviction, कितना conviction है आपको किसी चीज की प्रती, किसी भी चीज की प्रती आप कितना conviction रखते हैं, कुछ चीजें आपने बहुत कहानियों में सुनी होगी, एक वार हुई थी, battle of Chamkaur, 10,000 के बराबर, 21 लोग, और leader ये कहते हैं, कि हम जीत जाएंगे, आपने कभी सोचा है, कि उनका thought process कैसा होगा, इतने लोग, उनके खिलाफ हम जीत जाएंगे, 71 की वार लोंगो वाला post, tank brigade एक तरफ, 2000 से ज़्यादा सानिक, और वो कहते हम जीत जाएंगे, हम छोड़ के नहीं जाएंगे, और वो जीत भी जाते हैं, क्योंकि उनको विश्वास है इस बात पर, कि हम इस काम को कर लेंगे, ऐसी बहुत सारी कहानियां आप ढूनेंगे, आपको मिलेगी, एक माँ, जो 20 किलो का वजन नहीं उठा पाती, 70 की स्पीड से डॉड़ती ही कार को उठा देती, ऐसा क्यों है, वो कन्विक्शन ऐसा क्यों, ऐसा क्या आजाता है, जो वो ऐसे काम कर देते हैं, जिनके बारे में विश्वास नहीं होता, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आपको मिलेंगी, यहाँ पर कहा जाएगा तो बहुत लंबई हो जाएगा वीडियो, सलूसन क्या है, सलूसन अफना एनी प्रॉबलम, प्रॉबलम बीच में हैं, सलूसन कितने हो सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, कितने सलूसन आप अपने कस्ट्वर को देते हैं, क्योंकि किसी प्रॉबलम का सलूसन है, तो ही कोई लेगा, otherwise कोई लेगा नहीं इसे एक चीज से समझ सकते हैं मेरे पास 10 जोड़ी कपड़े हैं, वो मेरे पास पैसे नहीं है आप मुझे कपड़े बेचने की कोशिश कर रहा है क्या होगा, मैं खरीदूंगा? नहीं खरीदूंगा क्योंकि एक तो मेरे पास पैसे नहीं और कपड़े मेरे पास बैसे ही, बहुत बढ़े-बढ़े हुए तो मैं क्यों खरीदूंगा? तो सब identify the need अगर आपको पता है कि उनको इस चीज की प्रावलम है यही solution में दिया जा सकता है तभी दीजिये दिवार को धक्का मत लगाई है दिवार बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वो परसनली जानता हूँ वो दिवार को धक्का लगाते रहते हैं उन्हें उस चीज की जरुवत नहीं और उन्हें बेशने की कोशिश करते हैं वो लगातार उन से भागते हैं बहुत बार होता है, लोग हमें मना नहीं कर पाते, सुनते रहते हैं हमारी बात, बट उन्हें उस चीज की जरुरत नहीं है, तो प्रावलम को अइडेंटिफाई करिए, उनकी नीड को अइडेंटिफाई करिए, उसके बाद ही सलूसन दीजे, कितनी तरह से सलूसन दिया जैसे ही रिजल्ट उस समय प्रेजेंट करेंगे, आपकी सेल्स की चांसे बढ़ जाएंगे, तो दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो सब्सक्राइब करें, कमेंट करके जरूर बताएं या वीडियो आपको कैसा लगा, यदि आप मुझसे कुछ जा आइन करें, तो आपको इस तरह की चीजें लगातार पतालक्ती रहेंगी, मैं भानुकताप सिंग, आपके सुखद मंगल मैं जीवन की कामना करता हूँ, आप सफल हो, सफलता आपके कदम चुमे, इनी शब्दों के साथ इतना प्यार और सहयोग देने के लिए आपका बहु आपके कर दो